अगर आपकी शादी होने वाली है ना तो इस वीडियो को ज़रूर ध्यान से देख लेना, क्योंकि हर कोई ब्राइड टू बी होती है या प्री ब्राइडल केयर में हर कोई ये चाहता है कि मेरी स्किन भी अच्छी लगे, मेरे बाल भी अच्छे लगे, मेरी बॉडी भी अच्छी लगे। और मैं यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ स्किन केयर की बात नहीं करने वाली, मैं आप लोगों के लिए यहाँ पे हेड टू टो सारी चीज़ों के बारे में बात करने वाली हूँ, बालों से लेके आपकी स्किन से लेके आपके नाखून से लेके आपकी पूरी बॉडी की। सो, इसलिए आज जो मैं आप लोगों को चीज़ें बताऊंगी वो मेरे मॉर्निंग से लेके इवनिंग रूटीन में कहीं ना कहीं उन चीज़ों का भी पार्ट है। तो आपको सारी चीज़ें करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हाँ कुछ अच्छी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी जिनको अगर आप फॉलो करते हो तो आपकी शादी में आपकी स्किन में लश्कारे तो मारना है गारंटीड। लेकिन अगर आपकी शादी नहीं भी हो रही तब भी अच्छी चीज़ें, अच्छी इन्फॉर्मेशन लेने में क्या बुरा है, तो आप इस वीडियो को ज़रूर देख लेना। Let's get started. Hi guys, welcome back, welcome back to my channel. I really hope आप सभी लोग बहुत अच्छे से रह रहे हो। अगर आप चैनल में पहली बार आ रहे हो तो आप सभी का भी बहुत सारा वेलकम. मैं हूं अंजना। सो, मेरा दिन शुरू होता है सिक्स थर्टी से लेके सेवन थर्टी के बीच में। अब ज़रूरी नहीं है कि आपको भी उतने बजे ही उठना है। अगर आपको ऐसा लगता है कि आप ऑफिस जाते हैं तो अपने कन्वीनियंस के हिसाब से डिसाइड कर सकते हो कि आप कितने बजे उठें। सिक्स थर्टी से लेके सेवन थर्टी का टाइम वैसे अच्छा होता है, आइडियल होता है, क्योंकि आपको आगे के दिन में क्या-क्या करना है बहुत सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाती हैं। और ये जो रूटीन मैं आप लोगों को बता रही हूँ बिल्कुल रियलिस्टिक है। तो सबसे पहले सुबह मैं कुछ भी अच्छी हेल्दी चीज़ जो है वो लेना पसंद करती हूँ, जैसे नारियल पानी हो गया, क्योंकि नारियल पानी जो होता है उसमें ऐसे एक्टिव एंजाइम्स होते हैं जो कि हमारी बॉडी में जब जाता है हमें वेट लॉस में हेल्प करता है, हमारी स्किन में ग्लो ऐड करता है, हमारी स्किन में जो सॉफ्टनेस और शाइन होती है वो तो ऊपर से चीज़ें लगाने से आती हैं, लेकिन जो इंटरनल ग्लो होता है जो कि हमारी स्किन की अंदर वाली लेयर में गुड क्वालिटी चीज़ें या फ्लूइड्स को एब्जॉर्ब करती हैं वो हमें मिल जाता है। तो इसलिए नारियल पानी। स्किन के केयर के लिए अगर हम कुछ डीआईवाई कर लें तो हमें बहुत अच्छे रिजल्ट्स अपनी स्किन में देखने को मिलते हैं। मैं ये नहीं कहूँगी कि आप दोनों टाइम ये वाला लगाओ, क्योंकि अगर आप ऑफिस जाते हो तो आपके पास इतना टाइम नहीं होगा कि आप दोनों चीज़ें कर पाओ। तो आप क्या कर सकते हो कि एक टाइम, जैसे सुबह के टाइम, आप ये वाला DIY homemade face wash use कर सकते हो, क्योंकि ये है एक स्किन ब्राइटनिंग फेस वॉश जो कि आप सुबह बना सकते हो। और रात के टाइम आप खुद का जो भी आपका मार्केट वाला है अच्छा होना चाहिए, ऐसे कोई भी रैंडम ब्रांड आप पिक नहीं कर सकते। इसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए होगा एक टेबलस्पून का ओट्स, क्योंकि ओट्स में नेचुरल क्लेंजर्स होते हैं। तो एक टेबलस्पून का हमने ओट्स लिया और इसमें हमने डाला है हाफ टी स्पून का अपना Orange Peel Powder, क्योंकि Orange Peel Powder हमें सनबर्न से होने वाले जितने भी डैमेज होते हैं स्किन में उनको रिवर्स करने में भी हेल्प करता है। हमारी स्किन में जो टैनिंग के इश्यूज होते हैं उनको भी कर्ब करने में हेल्प करता है। और उसके साथ साथ हमारी स्किन में कई बार मार्क्स हो जाते हैं, अनइवन सी हो जाती है हमारी स्किन, उसको भी इवन आउट करने में हेल्प करता है। तो इसलिए Orange Peel Powder. और उसको हम थोड़ा सा दूध लेके मिक्स कर सकते हैं। थोड़ा सा दूध डालना है, अगर कच्चा है तो बहुत अच्छी बात है। मुझे ऐसा लगता है चाहे आप प्री ब्राइडल केयर कर रहे हो या नहीं भी कर रहे, कच्चा दूध ज़्यादा अच्छा होता है स्किन के लिए। तो अगर आप वो अरेंज कर सकते हो तो थोड़ा सा वो डाल लेना, इनको मिक्स कर लेना और अपने पूरे फेस पे इसे ऐसे ही बस रब कर लेना थोड़ी देर के लिए, कुछ मिनट्स के लिए, और उसके बाद इसको पानी से वॉश कर लेना। अब स्किन केयर चाहे तो आप बाथ लेने के बाद भी कर सकते हो, पहले भी कर सकते हो, जो आपको सही लगे, कन्वीनियंट लगे। तो यहाँ पे कोई भी फेस ऑयल आप ले सकते हो। मैं यहाँ पे आर्गन ऑयल ले रही हूँ, तो थोड़ा सा मैंने कुछ ड्रॉप्स का आर्गन ऑयल लिया और अपने पूरे फेस पे मैंने इसको फैलाया।
यहाँ पे मैंने थोड़ा सा फेस योगा भी किया है, क्योंकि फेस योगा जो होता है हमारी स्किन को टाइटनिंग इफेक्ट देने के लिए बहुत अच्छा होता है। तो मैंने पूरा अपना जो फेस है उसको इस तरह से, आप जैसा वीडियो में देख रहे हो उस तरह से लिया है और उसके बाद मैंने यहाँ पे टैपिंग मोशन में अपने दोनों हाथों से टैप किया अपने फेस पे। टैप करने से क्या होता है, आपका ब्लड का सर्कुलेशन अच्छा होता है स्किन में और आपकी स्किन में फिर वो ग्लॉस या ग्लास लाइक स्किन जो हम चाहते हैं ना कई बार एकदम ग्लास वाली स्किन, वो अपीयर होने लगती है। या थ्री मिनट्स तक आप इसे कर सकते हो और उसके बाद रिलीज। आपको अपना मुंह जो है वो इसी तरह से रखना है। अगर आपने मुंह जो गोलगप्पा सा बनाया है वही अगर आपने फोड़ दिया तो then it will be of no use. तो आपको अपना फेस जो है वो इसी तरह से बना के रखना है। उसके बाद होता है हमारा ये वाला योगा, ये भी एक फेस योगा है। आप ऐसे वी शेप बना सकते हो हैंड्स की और इसे पूरा फिंगर्स को ऊपर के डायरेक्शन में ले जा सकते हो। आप एट टाइम्स इधर कर लेना और एट टाइम्स इधर कर लेना। इससे आपकी जॉ लाइन जो होती है वो फॉर्म हो जाती है। तो धीरे धीरे आप करते रहोगे तो आपको इवेंचुअली दिखेगा कि आपकी जॉ लाइन जो है वो बनने लगी है। अगर आप मेरी पुरानी क्लिप्स देखोगे तो आप खुद देखोगे कि मेरे यहाँ पे बहुत हैवी था और अभी उतना नहीं है। तो आप इस तरह से कर सकते हो। अगर आप वर्किंग हो तो आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप योगा क्लासेस ज्वाइन करो, तो आप घर पे ही कुछ टाइम निकाल सकते हो अपने लिए और दो से तीन योगा पोज जो है वो आप कर सकते हो। तो मैंने अपनी पिछली वीडियो में आप लोगों को बताए थे कौन से योगा हैं जो बहुत अच्छे हैं, जो आपकी स्किन के लिए भी अच्छे हैं, आपके बालों के लिए भी अच्छे हैं, तो आप उनमें से कोई कर सकते हो। जो बाथ टाइम होता है वो 9 से 10 के बीच में हो ही जाता है, लेकिन उससे पहले बहुत सारी गर्ल्स हैं जो मुझसे पूछती हैं कि मुझे अपने बाल जो हैं वो लॉन्ग करने हैं, मुझे लॉन्ग बाल पसंद है, मेरी शादी आ रही है, ऐसे भी कुछ कुछ कमेंट्स आ ही रहे होते हैं। तो देखो, अगर आपको लॉन्ग हेयर करने हैं तो उसके लिए आपको ऑब्वियसली कुछ अच्छी चीज़ें अपने बालों पे लगानी पड़ेंगी, जैसे कि ये वाला हेयर टॉनिक। आपको थोड़ा सा पानी लेना होता है, यानी कि हाफ कप के अराउंड, और उसमें आपको डालना होता है वन टेबल स्पून का मेथी सीड्स, यानी कि फेनुग्रीक सीड्स, जो कि बहुत अच्छा सोर्स है प्रोटीन का, निकोटिनिक एसिड का, अच्छा है हमारे लिए। और उसको आपने बस कुछ मिनट्स तक ऐसे ही कुक करना है, मतलब इसे बॉइलिंग हॉट कर देना है, जिससे कि हमारी जो भी फेनुग्रीक सीड्स हैं उसकी गुड क्वालिटी हमारे पानी में जा सके। और उसके बाद गैस को ऑफ कर लेना। गैस को बंद करने के बाद आप यहाँ पे थोड़े से आंवला लेना, मतलब एक फ्रेश आंवला आप ले सकते हो, और उसको ग्रेट कर देना। आंवला को साथ में इसलिए नहीं पकाया क्योंकि कई बार विटामिन सी की जो क्वालिटीज़ होती हैं वो ख़राब होने लगती हैं, तो इसलिए इसको बस गुनगुनी स्टेट में आने के बाद, रूम टेम्परेचर पे नहीं आने देना, गुनगुनी स्टेट पे आने देना है। उसके बाद थोड़ा सा आंवला आपने क्रश कर दिया, इसी में ग्रेट कर दिया आंवला को, और ग्रेट करने के बाद इसको ऐसे ही रख दिया थोड़ी और देर के लिए, जिससे कि आंवला की भी जो अच्छी क्वालिटीज़ हैं वो पानी में जाएँ। और उसके बाद आप इसे छान लेना, और छानने के बाद इस वाले हेयर टॉनिक को आप सिर्फ और सिर्फ अपनी जड़ों यानी कि रूट्स में लगा सकते हो, लेकिन आपको ये लंबे टाइम तक लगाना होगा। आप चाहो तो आप इसे डेली भी लगा सकते हो। इसको लगा के रखना होगा आपको 25 मिनट्स तक, और उसके बाद पानी से भी रिंस कर सकते हो। तो इसे इसलिए डेली भी लगाया जा सकता है। पाँच दिन का बना के फ्रिज में रख सकते हो। लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको बालों को थोड़ा सा नरिश करना है, थोड़ा सा मॉइस्चराइज रखना है, तो आप यहाँ पे थोड़ा सा दूध ले सकते हो और उसमें थोड़ा सा शहद डाल के उसको अपने बालों पे स्प्रे कर सकते हो। इससे आपके बालों की ड्राइनेस जो होती है वो धीरे धीरे कम हो जाती है।
आप इसे सिर्फ 20 मिनट्स तक ऐसे ही रख लेना और शैम्पू से धोना, क्योंकि जिस दिन भी आपने हनी और इसका मिक्सचर लगाया है तो उस दिन आप सिर्फ पानी से रिंस करोगे तो आपका कुछ भी उसमें पूरा उसका जो स्टिकीनेस है वो नहीं निकलेगी। तो आपको उस दिन शैम्पू ही करना होगा। तो आप हफ्ते में जितनी बार शैम्पू करते हो उतनी बार आप ये वाला हेयर स्प्रे लगा सकते हो। इससे आपके बालों की ड्राइनेस धीरे धीरे चली जाएगी। हर कोई प्री ब्राइडल केयर उपटन के बिना पूरी तरह से अधूरा है, ये हम सभी जानते हैं, तब ये इतने एंशिएंट टाइम से चलता आ रहा है। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पे चाहिए बेसन थ्री टेबल स्पून का, जिसमें मैंने डाला है अपना नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो कि है मेरा कोकोआ पाउडर। कोकोआ पाउडर हमारी स्किन में टैनिंग, हमारी स्किन में जो अनइवननेस होती है, हमारी स्किन में जो छोटे छोटे कई बार मार्क्स हो जाते हैं, हमें नहीं पता वैक्सिंग के दौरान या किसी चीज़ के टाइम पे हमारे यहाँ पे छोटे छोटे मार्क्स हो जाते हैं, उनको भी लाइटन करने के लिए हमें कोकोआ पाउडर बहुत अच्छे से हेल्प करता है। सो, मैंने वन टेबल स्पून का यहाँ पे कोकोआ पाउडर डाला। इसमें जो मैंने थर्ड इंग्रेडिएंट डाला है वो है मेरा फेनुग्रीक सीड्स का पाउडर। तो इसका आप पाउडर खुद से घर पे बनाना चाहो तो बना भी सकते हो, नहीं तो इसका आपको रेडीमेड पाउडर भी मिल जाता है। सो मैंने एक चम्मच का ये भी डाल दिया। उसके बाद मैंने यहाँ पे डाला है अपना नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो कि है मेरा आमंड पाउडर, यानी कि बादाम का पाउडर। बादाम का पाउडर यहाँ पे ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हो तो आप डाल सकते हो, अगर नहीं डालना चाहते तो आप इसे स्किप कर सकते हो।
अब हम इसमें डालेंगे हाफ टेबल स्पून की कस्तूरी मंजल यानी कि हल्दी। टेंशन मत लो, फेस पीला नहीं होगा। कोई भी उपटन हल्दी के बिना वैसे भी अधूरा होता है, तो ये तो यहाँ पे डलना ही था। इतनी रेशो में डालोगे कोई भी टेंशन नहीं होगी।
और उसके बाद मैंने यहाँ पे कच्चा दूध लिया और इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया। ये जिस क्वांटिटी में बना है आप इसे अपने पूरे आर्म्स यानी कि पूरे हाथों पे लगा सकते हो और हाफ लेग्स, आधे जो आपके लेग्स होते हैं उनको कवर कर सकते हो। अगर आपको चाहिए कि आप उसको बहुत सारा बनाना चाहते हो, जितनी भी bride to be I am sure आपको ज़्यादा चाहिए होगा, तो आप इसका एट टाइम्स बना लेना, ठीक है। इसका एट टाइम्स बना लेना यानी कि आठ गुना बना लेना और किसी भी बॉक्स में आप बना के रख सकते हो। तो जब आपको टाइम मिलता है बस आपको दूध के साथ इसको मिक्स करना होता है। तो यहाँ पे आप अपना टाइम भी सेव कर सकते हो और ऑब्वियसली अपनी स्किन को तो आप अच्छा सा कुछ दे ही रहे हो, तो ये आप लगा सकते हो। आप इसे डेली अगर लगाना चाहो तो डेली भी लगा सकते हो, लेकिन जिस दिन आप ये कर रहे हो उस दिन आपको अपना शावर जेल नहीं लगाना, क्योंकि शावर जेल क्या होता है, आपने पहले ये लगाया उसके बाद शावर जेल लगाया तो वो तो धुल गया, जो भी अच्छा रिजल्ट था हमारा। तो आपको उस दिन शावर जेल नहीं लगाना, स्किप करना है। अगर आप शावर जेल के बिना रह ही नहीं सकते तो पहले शावर जेल ले लिया और उसके बाद उपटन लगा लिया, ऐसे आप कर सकते हो। क्योंकि मैं भी कभी-कभी जब ये उपटन वाला बात लेती हूँ तो उस केस में मैं शावर जेल के बाद ही लगाती हूँ, तो आप भी ऐसा कर सकते हो। या फिर कभी-कभी मेरा मन नहीं होता तो सीधे बस उपटन ही ले लिया, क्योंकि ये भी एक तरह का बात होता है जिसको आप फॉलो कर सकते हो। हम बात करते हैं अपने इनकी नेल्स की। अब नेल्स क्या होते हैं, हमारे बहुत ज़्यादा ब्रिटल हो जाते हैं, ड्राई हो जाते हैं, जो कि इंटरनल डेफिशिएंसी की वजह से भी होते हैं। तो ऑब्वियसली आयरन रिच डाइट आप खा सकते हो, हरी सब्जियां, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स, ये सब आप खा सकते हो। लेकिन उसके अलावा अगर आपके बाहर से नेल्स बहुत ज़्यादा पेल हो रहे हैं, येलो दिख रहे हैं, पीले दिख रहे हैं, तो उसका रीज़न ये होता है, एक तो आप नेल पेंट लगाते हो उसको टाइम से नहीं रिमूव करते, तो नेल पेंट को टाइम से रिमूव आप कर दिया करो, क्योंकि वो वैसे भी अनटाइडी लगता है, बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। तो अगर आपकी नेल पेंट हल्की सी मिट जाती है तो आप टाइम टू टाइम उन्हें रिमूव कर लिया करो।
दूसरा, आप ये वाला जो मैं आप लोगों को बता रही हूँ, ये वाला वाटर आप यूज़ कर सकते हो। आपको क्या करना है, थोड़ा सा पानी लेना है आधे कप के बराबर, उसको हल्का सा गुनगुना करना है, ल्यूक वार्म करना है और उसके बाद गैस को बंद कर लेना। अब मैं यहाँ पे आपको लेमन नहीं बताने वाली because lemons are so expensive these days, तो उसको हम नहीं लेंगे। हम यहाँ पे लेंगे थोड़ा सा विनेगर, वाइट विनेगर लेना, उसका एक ढक्कन आप इसमें डाल देना और अपने हाथों को उसमें सोक कर लेना कुछ देर के लिए। कुछ देर तक सोक किया और उसके बाद हटा लिया। तो ये आप वीक में दो बार कर सकते हो जब आपको टाइम मिले। अब शाम होते होते हमें ऐसा लगता है कि कुछ तो खाना है हमें, मतलब ऑयली फूड, फ्राइड फूड, उसका मन कर ही जाता है। मैं तो आपको यही सजेस्ट करूंगी कि अगर आपकी शादी पास आ चुकी है तो आप ऐसी चीज़ों से दूर ही रहो, क्योंकि आपको ब्रेकआउट्स हो सकते हैं और फिर उसके बाद फिर ऑब्वियसली आपकी स्किन में वो दिखने लगेंगे। तो इंस्टेड ऑफ दैट आप क्या कर सकते हो, आप आमंड्स ले सकते हो, आप इन्हें सोक करके ले सकते हो, ओवरनाइट सोक कर लेना, क्योंकि समर मंथ में हम इसे एज इट इज़ नहीं खा सकते क्योंकि उससे भी हमारी बॉडी में हीट क्रिएट होगी, तो हम ये तो कर ही नहीं सकते। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, ओवरनाइट छः बादाम आपने लिए, उनको सोक करके रख लिया और उसके बाद नेक्स्ट डे आप इसे खा सकते हो। छिलके निकालना या ना निकालना वो आपकी मर्जी है। अगर आप शाम को लेना चाहते हो तो आप सुबह इन्हें सोक करके रख लेना और शाम को इनको खा लेना, ऐसे आप कर सकते हो। तो शाम का टाइम भी सही रहता है बादाम को खाने का, आप इस हिसाब से कर सकते हो। शाम के टाइम पे अगर आप बहुत ज़्यादा थक जाते हो, अगर आप ऑफिस जाते हो तो चांसेस है कि आप थक ही जाओगे, और अगर आपकी शादी बहुत क्लोज है, बहुत पास आ रही है, तो उस टाइम पे आप नहीं चाहोगे कि आपके फेस में वो टेंशन दिखे या टेंशन जो क्रिएट हो जाती है, हमारी मसल्स जो होती हैं थक जाती हैं फेस की, वो दिखे, आप नहीं चाहोगे। तो उसके लिए आजकल मैं वो ले रही हूँ हिबिस्कस टी। हिबिस्कस टी मुझे बहुत अच्छी लगती है। ये वाली टी बनाने के लिए आपको बिल्कुल भी झंझट भी नहीं करना। आपको क्या करना है, गैस पे सबसे पहले वन कप का पानी लेना है और इसमें आपको वन टेबल स्पून का अपना हिबिस्कस के जो ड्राई लीव्स होती हैं वो डालनी है। इसको जैसे कोई नॉर्मल चाय आप बनाते हो वैसे ही बनाना होता है। उसके बाद गैस को बंद कर लेना और इसको छान के आप इसे पी सकते हो। इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है कि आप इसे इतनी बार नहीं ले सकते, उतनी बार नहीं ले सकते, क्योंकि ये हमारी स्किन के साथ साथ हमारी बॉडी के लिए भी बहुत ज़्यादा healthy होती है। तो आप इसको दिन में दो बार भी ले सकते हो। मैं फ़िलहाल तो इसे दो बार ले रही हूँ, सुबह भी ले रही हूँ और शाम को भी ले रही हूँ, क्योंकि ये हमारी बॉडी से जितने भी टॉक्सिन्स होते हैं उनको रिमूव कर रही है, हमारी बॉडी को पूरी तरह से डिटॉक्सीफाई कर रही है। कई लोग क्या करते हैं, समर मंथ आता नहीं है, वो शरबत, वो अलग अलग सी चीज़ें पीने लगते हैं, वो टेस्ट में बहुत अच्छी लगती है, लेकिन trust me guys, hibiscus tea भी टेस्ट में बहुत अच्छी होती है। तो आप इसको पी के देखना अगर आप कर सकते हो तो। लेकिन हाँ, फिलहाल मैं अपने रूटीन में ये कर रही हूँ तो मुझे लगा आप लोगों को भी बता दूँ। तो मैंने आपको दो ऑप्शन दिए हैं बालों के लिए। स्किन के लिए मैंने आप लोगों को एक फेस वॉश बता दिया, आप इसे डेली यूज़ कर सकते हो सुबह के टाइम पे, रात को अपना मार्केट वाला लेकिन अच्छी क्वालिटी का वो लगा सकते हो। और आपका जो नेल्स है उसके लिए अगर आप वीक में दो बार करना चाहो तो तब कर सकते हो। आपके जो नेल्स बीच से टूटते रहते हैं वो आसानी से नहीं होगा। और अगर आपको अपना उपटन है वो तो आप डेली भी लगा सकते हो, उपटन आप डेली आसानी से लगा सकते हो, there is no harm in doing that. और स्पेशली अगर आपकी शादी जितनी पास है तो उतना ज़्यादा ज़्यादा जल्दी जल्दी लगाओ, जिससे कि आपके स्किन के जितनी भी अनइवननेस है वो जल्दी से हट सके, ठीक है। सो आई होप मैंने आपको सारे के सारे एस्पेक्ट्स अच्छे से क्लियर कर दिए हैं, क्या खाना है, क्या लगाना है, क्या नहीं खाना, क्या खाना है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है अगर आपकी शादी होने वाली होती है। सो I am hoping कि मैंने सारे एस्पेक्ट्स कवर कर लिए, लेकिन फिर भी कोई डाउट है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। अब मैं मिलूंगी आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।